दोस्तों आज हम जानेंगे ब्लेक मांबा के बारे में जो सब साहरा अफ्रीका की कॉंटिनेंट में पाया जाता है ब्लेक मांबा ज्यादतर सावर नास प्रॉक्य हिल्स और साउट इन इस्ट में रहते हैं ब्लेक मांबा के शरीर का रंग ग्रे से डार्ग ब्राउन होता है। और ब्लेक मांबा को अफरीका कसप से लंबा और जहरेला साप माना गया है। ब्लैक मांबा ज्यादतर हेरेक्स, बुश बेबी, स्मॉल मैमल्स और बड्स और एट्स को कंजूम करते हैं जिनने ब्लैक मांबा को डाइजेस्ट करने के लिए 8 से 10 गंटा लगता है ब्लैक मांबा को वेनम जो नियूरो टॉक्जिन और कार्डि टॉक्जिन से मिला हुआ है जो डाइरेक्ली अटेक करता है नर्वस सिस्टम पे और कभी-कभी विक्टम को पैलालेसिस भी बना देता है अगर ब्लैक मांबा किसी व्यक्ति को काट ले तो वह उसके शरीर में 100 से लेके 120 ग्राम का जहर डिलीवर कर देता है जिससे इस व्यक्ति के मौट ठीक 45 मिनिट के बाद हो जाती है फीमेर ब्लैक मांबा जो एक समय पर 6 से 7 अंडे देती है और ठीक 2 या 3 मेने के बाद उन अंडों में से बच्चे भार आते है ब्लैक मांबा के हाइड 6.6 फीट से लेकिन 9.3 फीट तक बढ़ सकती है और वर्ल्ल रिकॉर्ड 14.8 फीट का है ब्लैक मांबा का वेट 1.6 केची और इसकी स्पीड 11 किलोमेटर पर आर साइंटिस्ट का मानना है कि ब्लैक मांबा सिथ 11 साल तक ही जी सकती है दोस्तों इस वीडियो को समय देने के लिए धन्यवाद अगर आप इसी तरह से एनिमल्स के बारे में जानकारी प्राप्त करना चाते हो तो आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब कर लिजी जिससे हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सब और आपको ये व अधर में प्रेंच, थेंक्स फर उचिंग दी वीडियो